Hello everyone, welcome to studytime with new informative video. Allahabad high court से जो आर ओ आर ओ 2021 की वैकेंसी आई हुई थी, तो इसमें गड़बड़ियों को लेकर जो इसमें बहुत सारी जो अनियमितताएँ देखने को मिली थी, तो उसको लेकर केस किया गया था। और केस का जो फाइनल डिसीजन है वो तो खैर अब आ गया है कि जो सिलेक्टेड विद्यार्थी हैं उनको ज्वाइनिंग दे दी जाएगी और मतलब कि इसमें कोई भी ऐसी जो गड़बड़ियां हैं वो नहीं पाई गई हैं। काफ़ी लंबा केस चला और उसके बाद जो है सारी चीज़ें और कोर्ट ने निर्णय दे दिया है कि भर्ती जो है पूरी पारदर्शी तरीके से हुई है। तो चलिए, अब जो हो गया तो हो गया, लेकिन आप सभी को पता होगा कि जब आप परीक्षा देने गए थे तो क्या आपके साथ भी कुछ ऐसी चीज़ें हुई थी? क्योंकि आप सभी को पता है कि जो आर ओ आर ओ की परीक्षा है उसमें एक ही पेपर होता है और उसके बाद आपकी जो टाइपिंग है वो होती है। तो पहले जो है टाइपिंग बाद में होती थी, रिज़ल्ट आ जाता था और उसके बाद टाइपिंग के लिए बच्चों को बुलाया जाता था। लेकिन इस बार टाइपिंग एक साथ करा ली गई, यानी कि आपको बीच में टाइम दिया गया थोड़ा पंद्रह मिनट का और उसके बाद आपसे जो टाइपिंग है वो करवाई गई। तो जो टाइपिंग करवाई गई इस बार की, तो आप सभी को पता है कि जब केस हुआ तो केस में जो है जो एनटीए से डाटा मांगा गया था कि आप बताइए कि जो बच्चों ने टाइपिंग की है उसका पूरा डाटा, जो सिलेक्टेड बच्चे हैं उनका डाटा दीजिए कि मतलब किसने कितनी देर में टाइपिंग की, कितनी टाइपिंग की, ये सारी, क्योंकि ज़्यादातर जो बातें उठ रही थी वो टाइपिंग को लेकर ही उठ रही थी। और आप सभी को पता है कि जो एनटीए ने notification जारी किया था उसमें ये था कि 500 शब्द आपको टाइप करने और आपको 20 मिनट का जो टाइम है वो दिया जाएगा और स्पीड आपकी जो है मिनिमम स्पीड 25 की कम से कम स्पीड जो है वो आनी चाहिए और अगर इससे कम स्पीड आती है तो आप बाहर कर दिए जाएंगे। और सेम पहले भी चीज़ें होती थी, जो पहले वैकेंसी आई थी उसमें भी थी, लेकिन उसमें जो टाइम है वो कम रहता था और स्पीड का ऐसा कुछ भी नहीं रहता था। आपको 500 शब्द जो है टाइप करने रहते थे और 15 मिनट का जो टाइम है वो दिया जाता था। और अगर आपकी स्पीड अच्छी होगी तभी आप टाइप कर पाएंगे, स्पीड अच्छी नहीं होगी तो नहीं टाइप कर पाएंगे, जेन्युइन सी बात है। तो सेम चीज़ यहाँ पर इस बार notification में थी, लेकिन बस टाइम आपके पास एक्स्ट्रा कर दिया गया था। इसके साथ साथ जो स्पीड है वो आपकी बता बता दी गई थी कि 25 की कम से कम होनी चाहिए। तो नॉर्मल सी बात है, अगर आप उसको कैलकुलेट करेंगे तो स्पीड अगर आपकी 25 की होगी तभी आप 500 शब्द जो है वो टाइप कर पाएंगे 20 मिनट में, वरना आप 20 मिनट में कैसे टाइप कर लेंगे 500 शब्द। तो ये सारी चीज़ें थी। लेकिन आप जब टाइपिंग किए होंगे तो उसमें आपने देखा होगा कि स्क्रीन पे आपके एक चीज़ जो पट्टी थी वो चल रही थी, जो क्या थी कि आपकी बता रही थी कि आपकी जो टाइपिंग है वो कितनी कंप्लीट हो गई है। और जब बच्चे टाइपिंग कंप्लीट किए तो किसी का 99 रह जा रहा है, किसी का आ, मतलब बहुत से बच्चों का छूट जा रहा था, कई बच्चों का एक्स्ट्रा भी हो गया, किसी का हंड्रेड पॉइंट ज़ीरो टू हो गया, टू ज़ीरो हो गया, किसी का एट्टी एट पर ही रह गया, किसी का नाइन्टी एट रह गया, तो ऐसे बहुत से बच्चे। तो जब एग्ज़ाम सेंटर से बाहर निकले बच्चे तो परेशान थे कि यार मेरी टाइपिंग तो बताइए नाइन्टी नाइन पॉइंट नाइन रह गई, तो क्या हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हुई, कंप्लीट ही नहीं हुई, मतलब कि पाँच सौ वर्ड नहीं हुई, या जिसकी एक्स्ट्रा हो गई तो उसे ये था कि मैंने ऐसा क्या एक्स्ट्रा जो है टाइप कर दिया। तो कई बच्चों में बहुत सारे जो कन्फ्यूज़न थे और वो ये था कि क्या मैं ऐसा तो नहीं हंड्रेड परसेंट टाइपिंग नहीं हुई है तो मैं फ़ेल हो जाऊंगा, और बहुत समय तक ये सारी चीज़ें थी और बच्चे कंफ्यूज भी थे कि जिनकी हंड्रेड परसेंट टाइपिंग नहीं है वो फेल हो जाएंगे, जिनकी ninety nine point nine nine percent भी है वो भी फेल हो जाएंगे। तो बहुत सारे बच्चे जो है इसको लेकर कंफ्यूज भी थे पहले। तो ऐसा तो कुछ नहीं था, मेरे द्वारा पहले ही आपको बताया गया था कि ऐसी कोई भी चीज़ होने वाली नहीं है। आपने जितनी गलतियाँ की हैं उतने आपके मार्क्स जो हैं उस हिसाब से कट हो जाएंगे जो उसमें दिया हुआ है कैलकुलेशन के आधार पर, और आपकी जो स्पीड है वो पच्चीस की लेकिन होनी चाहिए। लेकिन आप सभी को पता है कि जब एनटीए से ये डाटा मांगा गया है कि दिखाइए कि बच्चों ने टाइपिंग जो है वो कितनी की है, किसने कैसे की है, तो ज़्यादातर बच्चों का तो ठीक है, लेकिन कुछ बच्चे, कुछ बच्चों की यहाँ बात हो रही है, मैं सभी का नहीं बोल रहा हूँ, बहुत सारे बच्चे हैं, ज़्यादातर बच्चे हैं जिनका टाइपिंग ठीक है कि पाँच सौ वर्ड टाइप करने थे, किसी ने चार सौ अंठानवे किए, किसी ने कितने किए, किसी ने चार सौ तिरानवे किए, ऐसे बहुत से हैं, ठीक है, किसी ने और ज़्यादातर ने पाँच सौ ही किए। लेकिन कुछ ऐसे बच्चे थे, दस बारह बच्चों का नाम दिखा है, जो टाइपिंग बहुत कम किए और उसमें भी गलतियां बहुत ज़्यादा किए और फिर भी उनकी जो स्पीड है पच्चीस पे बिल्कुल आ गई, एग्जैक्ट पच्चीस। जैसे कि किसी ने, किसी बच्चे ने चार सौ पैंसठ ही टाइप किए थे और गलतियां करके तीन सौ पचहत्तर के समथिंग ऐसे कुछ नंबर शायद, अ, टाइपिंग में उसके वो आ रहे थे तीन सौ पचहत्तर, और तीन सौ पचहत्तर आने के बाद समथिंग उसका स्पीड जो है पूरा पच्चीस एग्जैक्ट आ रहा था। और ऐसे ही बहुत से बच्चे थे, मतलब कि पूरा पाँच सौ वर्ड भी टाइप नहीं किए और उसमें भी बहुत ढेर सारी गलतियाँ किए और उसके बाद नंबर तो खैर उनके कटेंगे वैसे जितनी गलतियाँ की हैं उस हिसाब से, तो कट होने के बाद भी वो सिलेक्ट हो गए। तो ये कैसा है कि जो बच्चे पाँच सौ वर्ड अपना टाइप किए हैं या ज़्यादा किए हैं, जिनके उनचास उनचास नंबर आ रहे हैं, अड़तालीस नंबर आ रहे हैं, वो बाहर हैं, क्योंकि उनका स्पीड दिखाया जा रहा है कि किसी का चौबीस पॉइंट नाइन नाइन आ रहा है, किसी का चौबीस पॉइंट थ्री थ्री आ रहा है, और जो बच्चा चार सौ शब्द टाइप किया है पूरा चार सौ भी नहीं किया, तीन सौ पचहत्तर, तीन सौ अस्सी पे रुक गया है, तीन सौ पैंसठ पे रुक गया है, उसका जो दिखाया जा रहा है कि वो पच्चीस की स्पीड लाया है और सबमिट। तो एक सोचने वाली बात है कि वो पहले कैसे सबमिट कर दिया, कौन सा ऐसा मतलब महाज्ञानी है जो चार सौ पैंसठ शब्द या चार सौ सत्तर वर्ड टाइप किया, गलतियां कितनी की वो अलग बात है, लेकिन टाइम ख़त्म होने के पहले ही सबमिट कर दिया। ऐसे कौन सी मतलब इतनी जल्दी थी, बीस मिनट का टाइम था। आप भी देखते होंगे अगर आप टाइपिंग करते होंगे और आपने टाइपिंग की है एग्ज़ाम में, तो अगर आपकी टाइपिंग नहीं हो रही है पूरी तो आप टाइपिंग करते ही जाएं, ऐसा तो नहीं है कि बीच में ही सबमिट कर देंगे, चलिए नहीं हो रही तो ख़त्म करिए यहीं रोक देते हैं, तो ऐसा तो नहीं है। तो फिर ये हुआ क्या, इसमें खेल कौन सा हो गया?
कि बच्चे ने बीच में ही टाइपिंग सबमिट कर दी, अठारह मिनट में सत्रह, भाई कम शब्द में किया है तो जेन्युइन सी बात है टाइम भी कम लिया होगा। अगर बीस मिनट लेता तो यहाँ पर उसके जो स्पीड है वो कम हो जाती, तो इतने कम समय में क्यों सबमिट कर दिया आखिर उसने, ऐसा रीज़न क्या था? सारी चीज़ें देखने वाली थी, बट जो भी है आपने भी एक्सपीरियंस किया होगा और बच्चे इस चीज़ से भी थे ही वो कि टाइपिंग अगर जिसकी पूरी नहीं हुई थी तो वो कहीं ना कहीं संदेह में थे कि ऐसा तो नहीं हो जाएगा, वैसा तो नहीं हो जाएगा। तो आपके साथ भी ये सारी चीज़ें हुई होंगी जब एग्ज़ाम सेंटर से निकले होंगे कि 99 पॉइंट परसेंट कुछ हुआ है आपका टाइपिंग, तो आप थोड़ा सा डाउट में होंगे या आपकी एरर ज़्यादा हो गई होंगी या ऐसा करके। लेकिन जब डाटा मांगा गया है एनटीए से तो इसमें तो कुछ अलग ही खेल दिख रहा है। तो अब चलिए जो हो गया है तो हो गया है, क्या ही किया जा सकता है। जो एक दो फ़ोटोज़ बच्चों ने भेजी थी वो देखी जिसमें एनटीए ने जो अपना डाटा दिया है। तो चलिए जो लिस्ट आई है एनटीए की तरफ से बच्चों की टाइपिंग की, और चाहें तो टेलीग्राम में भी वो जो लिस्ट है वो डाल दी जाएगी आपके पास, तो देख लीजिएगा आप भी उसमें कि कैसे मतलब कितने जो बच्चे हैं, दस बारह ही ऐसे कुछ बच्चे हैं, कुछ ही बच्चे हैं जो मतलब ऐसा खेल किए कि मतलब कम ही समय में सबमिट करके और कम ही शब्द टाइप किए, पूरा पाँच सौ तक पहुँचे भी नहीं। अब कुछ लोगों का कुछ कहना है, कुछ का कुछ कहना है। चलिए जो भी हुआ है, एक आपके पास आपको सारी चीज़ें पता होना चाहिए, इसलिए आपके लिए ये वीडियो बनाया गया है। बाकी जो हो गया तो हो गया, आगे जो भी वैकेंसी आने वाली है यूपीपीएससी की या फिर इलाहाबाद हाई कोर्ट से ही ग्रुप सी डी की या फिर इलाहाबाद हाई कोर्ट से आर ओ आर ओ की वैकेंसी, तो उनके लिए एकदम लगी रही है। अब जो हो रहा है तो उसमें आप कुछ कर नहीं सकते हैं, कंट्रोल कर नहीं सकते हैं, वो सारी चीज़ें हैं, उसी के बीच में आपको जो सिलेक्शन है वो लेना होगा। तो चलिए थैंक यू, मिलते हैं न्यू इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Thank you.